अंडर आर्म का जब भी हेयर रिमूवल होता है, आपने नोटिस करा होगा बहुत ज्यादा जलन मचती है। 25% आपका हेयर स्टाइल डिपेंड करता है आपके cowlick एरिया पे, जिसको हम कहते हैं घूम। एक फिंगर प्लेस करवा के दो बार ड्रायर को घुमवा दो। कॉलर लाइन के ऊपर बाल नहीं आने देता, सो that मैं पोलो टी शर्ट शर्ट जब भी पहनूं पार्टीशन दिखने लग जाता है, पता लगता है Side Fade कम मशरूम ज्यादा लगता है। अब 25 से 30% लोगों का एक से ज्यादा घूम होते हैं आगे फ्रंट में। कोई भी पार्टिंग करो तो बाल अजीब से मुड़ जाते हैं, प्रॉपर फेड दिखे और साइड ज्यादा गंजी ना लगे, इसीलिए यहाँ पे टू फिंगर। हर लड़के की गुजारिश होती है भैया ऊपर से मीडियम और कर दो पीछे से छोटे, लेकिन उसके बाद भी लगते हो आप चोमू। ये मिस्ट्री सॉल्व करते करते उड़ गए आपके तो। तो एक हेयर कट के तीन मेन पार्ट होते हैं। 55% आपका हेयर कट डिपेंड करता है आपका heart of the hair style पे, जिसको कहते हैं फ्रंट और सेंटर लेंथ। 15% डिपेंड करता है आपकी साइड्स पे, और तीसरा जिसपे कोई ध्यान नहीं देता, 25% आपका हेयर स्टाइल डिपेंड करता है आपके cowlick एरिया पे, जिसको हम कहते हैं घूम। कोई भी आपको मोड़ के देखता है, आपका जो back side of the hair style है वो अच्छा दिखता है। दूसरा गलत कटेगा तो वो बाल पीछे से खड़े रहेंगे, साइड्स भी अच्छी नहीं दिखती। फ्रंट की लेंथ फॉर एग्जांपल अगर आपकी 3 इंच है तो पीछे वो 2 से 2.5 करेगा, थोड़ा गैप रखेगा, लेकिन थोड़ा ही रखेगा। ऐसा क्यों? पीछे के बाद जल्दी बैठ जाते हैं, तो ऐसा ना हो कि बाल आगे से खड़े हैं पीछे से बैठ गए, इसीलिए थोड़ा गैप। तो रूल नंबर 1 क्या है? बोलना है भाई पीछे के बाल ज्यादा छोटे मत करिए, नहीं तो सिमेट्रिकल वॉल्यूम नहीं आएगा। आपका नेचुरल बालों की डायरेक्शन जानने के लिए गीले बाल करके उसको फ्रंट में करा, बाल अच्छी तरह शेक करे, जहां पे भी आपका cowlick नेचुरल डायरेक्शन में जा रहा है, अगर लेफ्ट टू राइट तो आपकी नेचुरल डायरेक्शन है, राइट टू लेफ्ट तो वो आपकी नेचुरल डायरेक्शन। बालों की जो नेचुरल डायरेक्शन है और cowlick का क्या कनेक्शन है? नेचुरल डायरेक्शन में पार्टिंग करने से शार्प हेयर स्टाइल बनते हैं, ऑपोजिट डायरेक्शन में ले जाने से वॉल्यूम आती है। जब भी आप ऑपोजिट डायरेक्शन में पार्टिंग करते हैं, पीछे के जो बाल हैं आपके आधा इंच लंबे रखवाने हैं, क्योंकि नेचुरल रूट से वो ऑपोजिट जा रहे हैं तो जल्दी खड़े होंगे। एक फिंगर प्लेस करवा के दो बार ड्रायर को घुमवा दो, cowlick एरिया के जो आसपास बाल होते हैं उसकी परफेक्ट प्लेसमेंट हो जाती है, कहीं बाल छोटे हैं बड़े हैं वो वहीं फिक्स हो जाएंगे एंड सॉर्टेड। अब 25 से 30% लोगों का एक से ज्यादा घूम होते हैं आगे फ्रंट में। मुझसे ही पूछ लो क्योंकि मेरे भी आगे फ्रंट में घूम है। कोई भी पार्टिंग करो तो बाल अजीब से मुड़ जाते हैं। वो तेरे नाम मेरे टाइम पे चलता था 8 से 10 साल पहले, वो सेंटर पार्टिंग रखना तो एक सजा है। यूजुअली घूम फ्रंट सेंटर में रहता है, तो पहला आगे की लेंथ बिल्कुल छोटी नहीं करानी, दूसरा सेंटर पार्टिंग नहीं करवानी, हमेशा घूम से 1.5 से 2 इंच साइड से पार्टिंग करानी है जिससे वो घूम कवर हो जाए। हमेशा फ्रिंज या मेसी स्टाइल्स जिससे घूम घूम जाए, क्योंकि ये हेयर स्टाइल्स बहुत ट्रेंडी है। उसके लिए एक प्रो टिप, जब भी आप एक ड्रायर यूज करते हो उसमें एक अटैचमेंट आती है 200 से 400 रुपए की, जिसको हम कहते हैं डिफ्यूजर। कॉन्सेंट्रेटेड हीट मारता है नॉर्मल ड्रायर तो वो डैमेज करती है। डिफ्यूजर नाम से ही पता लग रहा है उसको डिफ्यूज कर देती है, तो पहली बात तो डैमेज कम करेगा, दूसरा वॉल्यूम, तीसरा बालों को मेसी और टेक्सचर देता है। I am 32 now, अपने एक्सपीरियंस से बताने वाला हूँ लाइफ का सबसे बड़ा रिस्क क्या है। जुआ खेलना नहीं, इस रोप पे चलना नहीं, सबसे पहला इस जमाने में शादी करना, और दूसरा आपका आगे के बाल भैया मीडियम। अब ये मीडियम, छोटा, बड़ा, इसकी कोई डेफिनेशन ही नहीं है। इसी के कारण 10 में से 8 बार बाल, क्योंकि बाल आगे से छोटे हो जाते हैं और कभी बड़े हो जाते हैं तो ऐसा लगता है पैसे नहीं वसूले, मम्मी कुछ कहेगी, या 7 दिन बाद बाल बैठ जाएंगे। 10 में से 2 बार ऑन पॉइंट भी कटते हैं। क्यों? क्योंकि फ्रंट की जो लेंथ है वो एग्जैक्ट कटी है। हमने जितने भी नाइयों से बात करी उन्होंने बोला 90% लड़के आके मीडियम हेयर लेंथ रखवाते हैं और फ्रंट की लेंथ 3 से 4 इंच जो है परफेक्ट रहती है, जिसमें मल्टीपल स्टाइल्स आप वॉल्यूम कर सकते हैं। उसको वेरीफाई करने के लिए आपको बताने से पहले मैंने अपने खुद के बाल नापे 4 इंच, क्योंकि मेरे कटवाने वाले हो गए, तो हाँ 3 से 4 इंच एक अच्छी लेंथ है, लेकिन कईयों के बाल थिक, थिन, वेवी और टेक्सचर अलग रहता है, इसीलिए जब भी फ्रंट लेंथ नाई आगे करता है उसको थोड़ा लंबा ही रखवाए। जब वो कट जाए उसको पूरे बालों को सुखा के सेट करके जरूर चेक कर ले। कोई गुंजाइश लग रही है कि ज्यादा प्रोडक्ट लगाना पड़ेगा, जल्दी बैठ जाएंगे, तो थोड़ा सा उसको और शॉर्ट करवाए। और हाँ, सबसे इंपॉर्टेंट, मार्क जरूर बनाए कि फ्रंट लाइन कहाँ तक थी जब अच्छी कटी, आपके आईब्रो तक, उससे थोड़ा नीचे, आधा अंगूठा ऊपर, जिससे हमेशा अच्छे कटे। तीन तरीके के फेड्स होते हैं, लो, मीडियम और हाई। लेकिन ये देसी नाई को बताओगे उसको कुछ समझ नहीं आएगा। दो तरीके के बाल होते हैं, एक होता है काला घना मोटा बाल, एक होता है पतला बाल जिसके नीचे स्किन ज्यादा दिखती है। स्किन ज्यादा दिखती है तो आपको ज्यादा यहाँ पे बाल ऊपर चाहिए, जिससे आपका प्रॉपर फेड दिखे और साइड ज्यादा गंजी ना लगे। इसीलिए यहाँ पे टू फिंगर टेक्निक, उसके नीचे नीचे फेड कराइए। और काला घना मोटा बाल है तो थ्री फिंगर। अब Side Fade में सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है वो पार्टीशन दिखने लग जाता है, पता लगता है Side Fade कम मशरूम ज्यादा लगता है। उसकी बेस्ट टेक्निक क्या है, फॉर एग्जांपल ऊपर 3 नंबर रखा है, नीचे 1 नंबर रखा है, और फिर वो मर्ज करते हैं सीजर से, उसमें बहुत मेहनत लगती है। तो अपने बार्बर को बोलिए अगर ऊपर 3 है नीचे 1 है तो बीच का 1 नंबर मारे, उसके बाद सीजर आउट करे, that will be a perfect fade. बहुत ऐसे बॉडी पार्ट्स हैं जिनका हेयर रिमूवल घर पे नहीं हो पाता। फॉर एग्जाम्पल your back, बहुत लोग Underarms कराते हैं, अपनी चेस्ट कराते हैं, लेग्स कराते हैं। मैं दिखाऊंगा अपना Full Body hair removal आप salon में कैसे कराएं। अंडर आर्म का जब भी हेयर रिमूवल होता है आपने नोटिस करा होगा बहुत ज्यादा जलन मचती है, बहुत इरिटेशन होती है, क्योंकि उस तरह होता है बहुत शार्प। ट्रिमर वो सबको यूज करना है तो इसलिए वो यूज कर नहीं सकते। वो 5 से 6 स्ट्रोक मारते हैं जिससे वो क्लीनर लुक आ जाए, इसीलिए स्किन वहां पे लाल इरिटेट होती है और कभी-कभी जैसे ज्यादा शेव करने के बाद यहाँ एलर्जी हो जाती है, वो हो जाती है। अंडर आर्म क्लीनिंग के 3 सेफेस्ट तरीके। सबसे पहला है शेविंग फोम, हर salon में इजीली अवेलेबल होता है। अगर आप इंट्रोवर्ट है वो नहीं बोल पाते, पानी हल्का स्प्रे कर लीजिए, उससे क्या होगा, फ्रिक्शन कम हो जाएगी। इंट्रोवर्ट प्रो मैक्स है तो क्या कर सकते हैं, सिर्फ इतना बोल दीजिए कि भैया 1 से 2 स्ट्रोक में कर दो। अगर आपकी बैक हेरी है तो उसको फेड कराए, कट लगवाने से सेपरेशन पता लगता है, और जब आप टी शर्ट पहनते हैं तो बैक के हेयर और विजिबल होते हैं, इसीलिए जो भी बैक के बाल आते हैं उसको ऑपोजिट डायरेक्शन में 0 नंबर पे ट्रिम कराएं। आर्म्स क्लीन कराने से पहली बात तो आपके आर्म्स की कटिंग अच्छी दिखती है। आप जिम नहीं जाते, हाफ स्लीव्स की टी शर्ट पहनते हैं, शर्ट पहनते हैं, तो उसके बाद वो रोए रोए निकलते हैं, वो शर्ट और टी शर्ट की लुक नहीं देता। हटाने के बाद 10 टाइम्स बेटर लुक आती है, टैनिंग कम दिखती है। आर्म्स कराते कराते शोल्डर पे जो भी छोटे मोटे बाल है वो हटवा लेता हूँ, एंड कॉलर लाइन के ऊपर बाल नहीं आने देता, सो that मैं पोलो टी शर्ट शर्ट जब भी पहनूं वो प्रेजेंटेबल लगे। फुल आर्म्स नहीं कराता, हाफ आर्म वो अजीब ना लगे, उसका सेपरेशन बिल्कुल स्मूथ रहता है एल्बो एरिया पे। मैं अपने फ्रंट एरिया में सिर्फ 2 नंबर पे ट्रिम कराता हूँ, लेग्स हेरी रखता हूँ, वो एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करते हैं, जैसे कि हेनरी कैविल हो गया, शाहिद कपूर, ऐसे बहुत लोग इस तरीके का हेयर रिमूवल कराते हैं जो ग्रूम्ड भी लगे एंड सेक्सी भी। जो बहुत ज्यादा हेरी एरियाज होते हैं, फॉर एग्जांपल ये फोर आर्म्स, चेस्ट, लेग्स, उसको क्लीन कराने के 5-7 दिन बाद वो कांटे नहीं चुभते लुक जो आती है, that's a turn off. Notice कर रहा झाड़ू या पोछा लगता है, फ्लोर कितना क्लीन लगता है, क्या वो 2 दिन बाद भी वैसे ही लगता है?
नहीं ना। सेम हैपेंस जब आप salon के फेशियल्स में जाते हैं, आपकी जो टॉप लेयर होती है स्किन को उसको एपिडर्मिस कहते हैं, वो क्लीन नहीं होती, वो डैमेज होती है, उसकी क्लीनिंग तो हो जाती है और एक्स्ट्रा ऑयल जो फेस पे होता है वो स्टीम देते हैं, उससे वो सक हो जाता है, मतलब ऑयल भी हट गया तो फेस फ्रेश दिखता है, लेकिन सिर्फ दो दिन के लिए, उसके बाद back to the ground zero. इसलिए डेली फेशियल्स तो पॉसिबल है नहीं, और वो अच्छी डाइट ले लो, पानी ज़्यादा पिया करो, स्किन ग्लो करती है, वो तो सुन के मैं भी यूट्यूब पे अब थक चुका हूँ। तो एक अच्छी स्किन का फिक्स क्या है, उसके लिए आपको अपनी स्किन को जानना जरूरी है। टिश्यू टेस्ट करना पड़ेगा आपको, दो टिश्यू पेपर लेने हैं, this is your T zone, दूसरा लगाना है आपको यू जोन पे। एक घंटे बाद आपको फेस वॉश करने के, कोई एसी में नहीं रहना, नॉर्मल फैन में रहना। अगर वो दोनों टिश्यू पेपर ऑयली नहीं होते तो वो है आपका नॉर्मल स्किन, दोनों ऑयली आते तो वो ऑयली स्किन है। अगर आपकी स्किन ड्राई और फ्लेकी एक घंटे बाद भी तो वो एक ड्राई स्किन है। अगर टी ऑयली आता है, यू नहीं आता तो वो कॉम्बिनेशन है, और स्किन तब भी ईची और हल्की लाल है तो सेंसिटिव स्किन। अब इनमें से आपको अपना स्किन टाइप पता लग गया। अब आपका जब भी स्किन केयर ऑर्डर होगा तो उसका कीवर्ड यूज करेंगे, और तीन ही एसेंशियल है, face wash, moisturiser and sunscreen. अब स्किन को थोड़ा डेप्थ में समझते हैं। आपकी skin 70% is made up of protein. सबसे इंपॉर्टेंट प्रोटीन कौन सा है? Collagen. And this collagen is like a glue जो आपकी स्किन को टाइट एंड फर्म रखता है। और अगर एक हेल्दी स्किन है और एक स्किन में Collagen की कमी है, लॉस ऑफ Collagen, तो वहां डल स्किन होगी, रिंकल्स होंगे, फाइन लाइंस होंगे और ज्यादा अंडर आई प्रॉब्लम। ये एक्टर्स, ये मॉडल्स, ये laser, thread lifts, micro needling procedures कराते हैं। इसका मेन पर्पस क्या होता है? टू स्टिमुलेट द Collagen का प्रोडक्शन। एंड ये सारे ट्रीटमेंट इज समथिंग विच आम आदमी कांट अफोर्ड, इसलिए प्रैक्टिकल सोल्यूशन पे आते हैं। ये लाइफस्टाइल और एनवायरनमेंट का हाल देखते हुए, which is already damaging our skin, we can do only two things which can make our skin glow. Maximum घर का खाना, एंड अगर बाहर खाना भी है तो एमएमएफ रूल, मीठा, मैदा, fried we have to avoid. Second is to add collagen in your diet. कोई ऐसा सप्लीमेंट जो रीजनेबल के साथ इफेक्टिव भी हो, जो Collagen प्रोडक्शन को बढ़ाने के साथ साथ vitamin C, E and hyaluronic acid की कमी पूरी करे। There are many supplements in the market. मैंने जो यूज करा है, मेरी रिकमेंडेशन रहेगी ट्रू बेसिक्स का कोला स्किन, जो आपको रिजल्ट्स भी देगा। और हाँ, it contains marine collagen peptide जो स्किन के लॉस्ट Collagen को नेचुरली रिप्लेनिश करता है, जो basically fine lines, wrinkles, dull skin को हटाने के साथ साथ स्मूथनेस लाएगा और ग्लो देगा within six to eight weeks. Best suitable time है ब्रेकफास्ट के टाइम। एक चम्मच लिया, पानी में डाला, उसको मिला के just enjoy the tasty drink without any side effect. और हाँ, लिंक नीचे दे दूँ। सो गाइस, ये थे वो सारे secrets about a good hair style, your beard and a good skin. और हाँ, जो मैंने प्रोडक्ट बताया था कोला स्किन, उसका लिंक मैंने नीचे दे रखा है। You can also buy that on trubasics dot com using the code Karron10, ten percent off भी मिलेगा। Also available on Amazon and Flipkart. अगर वीडियो में मजा आया तो लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलना। अगर आप सब्सक्राइबर नहीं है दोस्तों तो प्लीज सब्सक्राइब कर।